अपने YouTube channel hyper trade SB के अंदर पहला वीडियो है दोस्तों ऑन Indian Hotels और मैं पहली बार स्टॉक पे बात कर रहा हूं और आज के दिन आपको बताऊंगा कि स्टॉक के अंदर होल्ड करना है, एग्जिट करना है, क्योंकि ज़्यादातर सभी लोग ऊपर लेवल पे भी Indian Hotels को बाय करके चल रहे हैं और लॉकडाउन के कारण आगे चल के होटल्स भी काम नहीं करेंगे दोस्तों। रिवर्सल 100% IHCL यानी Indian Hotels कंपनी लिमिटेड के अंदर रिवर्सल डेफिनेटली देखने को मिलेगा। ये मैं पैनिक करने के लिए नहीं बोल रहा हूँ, क्योंकि एग्जिट करने के लिए भी नहीं बोल रहा हूँ, होल्ड करके स्ट्रैटेजी मेंटेन करने के लिए आज का वीडियो मैंने अपलोड कर रहा हूँ दोस्तों। ये ऑन डिमांड है, मुझे ज़्यादा डिमांड आ रहा था कि Indian Hotels पे एक वीडियो अपलोड कर दीजिए, समझ में नहीं आ रहा है लेवल्स क्या है, स्ट्रैटेजी क्या है। तो दोस्तों डरने वाली बात Indian Hotels में अभी तक बनी नहीं और आगे चल के बनेगी भी नहीं, क्योंकि स्लो मूवमेंट वाला स्टॉक है। आज के दिन जो ज़्यादा रिवर्सल देखने को मिला ये पैंडमिक फिर से जो आने वाला है उस वजह से देखने को मिला, क्योंकि यूके यूएसए पूरा लॉकडाउन होने के 100% चांसेस है और लॉकडाउन के बारे में यूके में बात भी चल रहा है, इस वजह से पूरे स्टॉक्स नीचे गिर रहे हैं बैकअप के लिए और कंपनीज भी इसे गिरा रही हैं। ये पूरा प्रमोटर्स का गेम है दोस्तों, ठीक है। और आगे चल के मैं आपको कैंडल चार्ट एनालिसिस करते हुए डिटेली बता दूंगा कि Indian Hotels में फ्रेश एंट्री किधर करना है और रिवर्सल जाता हुआ एवरेज स्ट्रैटेजी किधर किधर मेंटेन करना है। तो चलिए आगे बढ़ जाते हैं। Hello everyone, मैं हूं मोहम्मद सोहेल, आपके सामने स्टॉक पे बात कर रहा हूं Indian Hotels कंपनी लिमिटेड। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करिए। दोस्तों मैं कैंडल चार्ट कंफर्म कर रहा हूं, Indian Hotels one day candle chart है, स्टॉक एनएससी। तो इसके हिसाब से कैंडल हमें एक हिंट दे के गया कि अगर मैं स्टॉक रिवर्सल लूँगा, गिराऊंगा, आपकी मारूंगा तो मैं आपको 100 तक लेके जाऊंगा। स्टॉक ऑलरेडी हमें बताते हुए ही गया है। इसके अंदर हमें अच्छा खासा अप ट्रेंड लाइन भी देखने को मिला और आरएसआई भी ऊपर जाता हुआ अप ट्रेंड लाइन देखने को मिला और अबव 8 के लेवल को इसने पार नहीं किया, अबव 10 के लेवल पार नहीं किया, क्योंकि इसकी जो हैसियत है, इसका जो खिंचावपना है, जहाँ तक स्टॉक जाना था वहाँ तक गया है। और जैसे क्लब हुआ, मैं क्या बताता हूँ दोस्तों, अगर लूज कैंडल बन रहे हैं तो समझ जाइए कि स्टॉक का सपोर्ट और स्टॉक का सपोर्ट खत्म हो रहा है और स्टॉक कमजोर हो रहा है, ये लूज कैंडल्स बता रहे हैं। और जब जब लूज कैंडल पहला आने लगता है तो हमें 7 डेज का वेट करना चाहिए क्लबिंग के लिए। 7 डेज भी वेट, 7 डेज के अंदर क्लोज नहीं हुआ तो 14 डेज का हमें वेट करना चाहिए। 14 डेज में पक्का से पक्का क्लोज होके चलता है। पर इस बार Indian Hotels सेवन डे का सेवन डे का टाइम पीरियड लेके चला है, उस सेवन डे के अंदर क्लबिंग हो चुका, इसीलिए स्टॉक के अंदर रिवर्सल आते हुए देखने को मिली। उसके बाद रेड कैंडल जो इधर सॉलिड बन रहे हैं पीछे, उसके बाद लूज कैंडल बनना चाहिए स्टॉक आगे बढ़ने के लिए, लाइक ऐसे ये पूरे लूज कैंडल बनना चाहिए। कल भी रेड कैंडल सॉलिड ही बना तो समझ जाइए स्टॉक के अंदर और रिवर्सल आएगा। तो स्टॉक में एंट्री किधर लेनी है? स्टॉक में अगर आप एंट्री लेना चाहते हैं तो 110 पे लीजिए, क्योंकि हर बार ये 110 का लेवल का सपोर्ट पकड़ के ऊपर गया है और रिवर्सल जाता हुआ हम लोग 100 पे एवरेज स्ट्रैटेजी मेंटेन करेंगे, जिधर 105 का ओवरऑल एवरेज बन जाएगा। जो भी 140 पे लिए हैं, जो भी जो भी 130 पे लिए हैं, सभी लोग दोस्तों 110 और 90 ये दो लेवल है एवरेज स्ट्रैटेजी मेंटेन करने के लिए। सपोर्ट स्टॉक 70 का लेके चल रहा है, 70 का ब्रेक होगा तो ये पैनिक सिचुएशन है, वरना स्टॉक इसके ऊपर ही ट्रेड करेगा और हर लेवल पे भी आपको डबल प्रॉफिट ही देता हुआ चलेगा। अगर आप एंट्री लेना चाहते हैं तो 110 लेवल पे एंट्री लेके चल सकते हैं। ये मेरा telegram channel है दोस्तों, आपने अभी तक मेरा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिए for intraday live tips and stock market updates के लिए। आपको telegram channel का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। And thank you for your love and support and keep encouraging me दोस्तों। अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन पाने के लिए नोटिफिकेशन ऑल पे क्लिक कर दीजिए। 21 दिसंबर 2020 मंडे Indian Hotels का क्लोजिंग है 119.45 पैसा। ये मैं टारगेट निकाल रहा हूँ 22 दिसंबर 2020 ट्यूसडे के लिए। ट्यूसडे के दिन आपको मेरे लेवल्स पे बाइंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिले, सेलिंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिले, आप मेरे targets and stop loss live market में लेके चल सकते हैं। अगर आपकी एंट्री हो रही है मेरे लेवल्स पे तो immediate targets and stop loss लगा लीजिए। स्टॉप लॉस हिट हो रहा है तो कितना कम नुकसान हो रहा है, टारगेट्स हिट हो रहे हैं तो कितना प्रॉफिट हो रहा है, आपको खुद पता चल जाएगा दोस्तों।